फिप्रोनिल जिसे आप में से ज्यादा तर किसान रीजन्ट के नाम से जानते हैं वसे रीजन्ट नाम से मार्केट में फिप्रोनिल को उपलब्ध कराने का काम सिर्फ बायर का है आप दुकानदार से जब रिजन्ट मांगते हैं तो वो आपको रिजन्ट, रिजन्ट, रेजन्ट, वीजन्ट, प्रेजन्ट, अरजन्ट जैसे मिलते जुलते कई नाम और उसके साथ टाप ब्रांडड कम्पनियों के अलग नामों से भी आपको दवाएं दे देता है इन सभी में आपको एक चीज कामन मिलती है वो है दवा का टेक्निकल फिपरोनिल दसमलो 3% और वैसे तो देखा जाए तो मार्केट में फिपरोनिल दसमलो 3% के अलावा अने कई मात्राओं में उपलब्ध हैं लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको फिपरोनिल दसमलो 3% ग्रणोलर के बारे में ही बताऊँगा मैं हूँ आपके साथ संजीव संकतिवारी स्वागत है आप से भी का आपके अपने चैनल क्रियेटिव सैस में फिपरोनिल गहरे गुलाबी रंग में या फिर कह दिजिए कि चुकंदर के कलर में पाया जाने वाला दानेदार कीटना सके जो अपनी कारेचंता के अनुसार अरली सूट बोरर, रूट बोरर, इस्टेम बोरर, लीप फोल्डर, ग्रीन लीप हूपर, रैस लीप हूपर, ब्राउन प्लांट हूपर, वाइड बैक्ट प्लांट हूपर, रोल मैगाट, रैस गाल मियाज के साथ साथ, टर्माइट अर्थात, दीमक्त से पौधों को बच जैसे अर्ली सूट बोरर रूट बोरर यह पौधों में तब लगेंगी जब पौधा होगा अगर दीमक लगती हैं तो पौधा ही नहीं होगा क्योंकि दीमक सबसे पहले पौधे की जड़ को निशाना बनाता है और उसे ही खा करके खत्म कर देता है जिससे पौधे सूख जात कि आपको उस पौधे में जड़े मिले ही नहीं फिप्रो निल 0.03 का प्रयोग समस्चा होने से पूर्व जैसा की बुवाई में किसान करते हैं या फिर समस्चा होने के बाद दोना ही अवस्थाओं में इसका प्रयोग किया जा सकता है लेकिन इसका अधिकांस्त्या का नाम इसमें प्रथम पायदान पर आएगा फिप्रो निल दस्मनों तीन प्रचिसत पौधे में उपरोक्त बताई गई ब्याधियों से बचाने के साथ साथ पौधे के जड़ वातनों के विकास में भी काफी ज़्यादा मददगार होती है जिससे फसल स्वस्थ प्रियोग की मात्रा में देखा जाए तो गन्य की फसल में इसका प्रियोग 10 से 15 किलोग्राम प्रत एकर के हिसाब से करना होता है वहीं बाकी की फसलों में जैसे धान, गेहुं, मक्का, आलू, बैगन, मिर्च, टमाटर, चना, मसूर, अरहर इत्यादे सभी फसलों जो भी है उनमें 10 किलोग्राम प्रत एकर के हिसाब से प्रियोग करना होता है अगर इसके टाक्सिसिटी लेबल को देखा जाए तो यह एलो लेबल की है लेकिन कुछ प्रोडक्स में आपको ग्रीन लेबल या फिर ब्रियो लेबल की देखने के लिए मिल सकते हैं अगर इसके वेटिं देखने का प्रियोग जरूर करना चाहिए क्योंकि इस पर चड़ा हुआ कलर या फिर इसका जो जहर है वो आपके नंगे हाथों में तीन दिन तक असर बनाये रखता है जो कि आपको खाना खाते वक्त विशेश कर डाल चाल खाते वक्त आपके पेट में ज्यादा मात्रा मे करती है जो कि मुफ्त देती है लेकिन उसका भी प्रियोग किसान करते नहीं है वो पैकेट के साथ उसी तरीके से खेट में पड़ी हुई टेप के साथ लगाई मिल जाती है उसे खोल कर देखते भी नहीं ऐसे में ये कहना बड़ा मुश्किल होगा कि जो कमपनियां अपने प्रोडक्स फिप्रोनिल के साथ दस्ताने नहीं दे रही है उनकी लिए किसान अलग से खरीदेगा फिर प्रियोग करेगा क्योंकि जिनके साथ मुफ्त में मिल ला है उनका तो प्रियोग कर ही नहीं रहा है तो अलग से खरीद कर प्रियोग करना बहुत बड़ी बात हो जात इसके अतरिक तिभी मार्केट में आपको अनगिनत नाम मिल जाएंगे जिनका प्रियोग आप अपने विश्वास अपने बजट की हिसाब से कर सकते आज की इसी जानकारी के साथ मैं चाहूँगा आपसे इजाजत मिलता हूँ आपको अगली वीडियो में और जानकारी के साथ तब तक के लिए राम राम सब्सक्राइब नाव और प्रेस तब बेल आइकन नेवर मिस अपडेट